नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Ravindra Savarkar Med School में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो का टॉपिक है WPW syndrome and other pre excitation syndromes. Pre excitation syndrome में ऐसे डिसऑर्डर आते हैं जिनमें एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच कंजेनाइटली एक एक्सेसरी पाथवे या बाईपास ट्रैक्ट होती है जो एवी नोड को बाईपास करती है। बाईपास ट्रैक से पास होने वाली इंपल्स वेंट्रिकल को अर्ली एक्टिवेट मतलब कि प्री एक्साइट कर देती है। वुल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम में पाई जाने वाली बंडल ऑफ केंट ये सबसे कॉमन टाइप की बाईपास ट्रैक्ट होती है। WPW syndrome में एट्रियल एक्टिवेशन नॉर्मल होता है, इसीलिए पी वेव भी नॉर्मल होती है। एट्रिया से आगे इंपल्स बाईपास ट्रैक्ट और एवी नोड दोनों से कंडक्ट होती है। एवी नोडल डिले की वजह से बाईपास ट्रैक का कंडक्शन फास्टर होता है। बाईपास ट्रैक से होने वाला कंडक्शन एवी नोड और एवी नोडल डिले को बाईपास कर देता है, इसीलिए पीआर इंटरवल शॉर्ट होता है। बाईपास इंपल्स वेंट्रिकल के एडजेसेंट एरिया को डीपोलराइज करना शुरू कर देती है। ये ventricular activation abnormal conduction tract से होने के कारण स्लो और बिजार होता है, इसीलिए क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स का इनिशियल पार्ट स्लर्ड होता है। इसी इनिशियल पार्ट को डेल्टा वेव भी बोला जाता है। इस स्मॉल एरिया का प्री एक्साइटेशन होने तक इंपल्स एवी नोड से बंडल ब्रांचेस में पहुंच जाती है और बाकी के वेंट्रिकुलर एरिया को डीपोलराइज करती है, इसीलिए क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स का बाकी पार्ट नॉर्मल होता है। डब्ल्यू सिंड्रोम में पीआर इंटरवल शॉर्ट मतलब 120 मिलीसेकेंड से छोटा होता है। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स का अर्ली पार्ट स्लर्ड होता है, जिसे कि डेल्टा वेव भी बोला जाता है। इनिशियल स्लर्ड पार्ट की वजह से ही क्यूआरएस ड्यूरेशन 120 मिलीसेकेंड से ज़्यादा होता है और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स वाइड होता है। एसटी सेगमेंट और टी वेव यूजुअली नॉर्मल होते हैं, बट एसटी सेगमेंट डिप्रेशन और T wave inversion pre excitation से होने वाले रिपोलराइजेशन एबनॉर्मेलिटी से हो सकते हैं। इस ईसीजी में पीआर इंटरवल सिर्फ 80 मिलीसेकेंड है, डेल्टा वेव भी दिखाई दे रही है। क्यूआरएस ड्यूरेशन भी 3 स्मॉल बॉक्सेस मतलब कि 120 मिलीसेकेंड से वाइडर है। सो ये ECG changes WPW syndrome represent कर रहे हैं। ये ईसीजी भी WPW syndrome का है। यहाँ पे लीड V1, V2, V3 और V4 में एसटी डिप्रेशन के साथ टी वेव इन्वर्जन दिखाई दे रहा है। अगर पेशेंट को अंजाना के सिम्टम ना हो और ये चेंजेस रिसेंट ऑनसेट ना हो तो इन चेंजेस को हम WPW syndrome से एसोसिएटेड रिपोलराइजेशन एबनॉर्मलिटी समझ सकते हैं।
WPW syndrome या अदर pre-excitation syndrome में बाईपास ट्रैक्ट और नॉर्मल एवी कंडक्शन पाथवे से री एंट्री सर्किट बनके AVRT होने का खतरा होता है। इन पेशेंट में एट्रियल फिब्रिलेशन भी हो सकता है। चलिए समझते हैं कि री एंट्री सर्किट कैसे बनता है। नॉर्मल कंडक्शन पाथवे और एक्सेसरी पाथवे एक क्लोज सर्किट बनाते हैं। दोनों पाथवेज की कंडक्शन स्पीड और रिफ्रैक्टरी पीरियड डिफरेंट होने के कारण ये सर्किट री एंट्री फॉर्म होने के लिए वल्नरेबल होता है। नॉर्मली साइनस इंपल्स दोनों पाथवे से कंडक्ट होती है, बट सम टाइम जब इंपल्स इंटरनोडल बंडल के डिस्टल एंड तक पहुंचती है तब दोनों में से एक पाथवे रिफ्रैक्टरी फेज में होता है, जो कि यूजुअली एक्सेसरी पाथवे होता है। So impulse only AV node से कंडक्ट होती है। जब इंपल्स एक्सेसरी पाथवे के डिस्टल एंड तक पहुंचती है तब तक एक्सेसरी पाथवे रिफ्रैक्टरी फेज से बाहर हो जाता है। So impulse normal conduction pathway से वेंट्रिकल में कंडक्ट होने के साथ साथ एक्सेसरी पाथवे से रेट्रोग्रेडली एट्रिया में भी कंडक्ट होती है। जब तक इंपल्स एट्रिया में पहुंचती है, atrial conduction pathway refractory phase से बाहर हो जाते हैं। सो ये रेट्रोग्रेड इंपल्स एट्रिया को डीपोलराइज करने के साथ साथ एवी नोड से एंटीग्रेडली भी कंडक्ट होती है। यही इंपल्स जब distal end of accessory pathway तक पहुंचती है तो फिर से वेंट्रिकल में कंडक्ट होने के साथ साथ रेट्रोग्रेडली कंडक्ट होती है। इसी तरह इंपल्स सर्किट में री एंटर होते रहती है और एट्रिया और वेंट्रिकल को डीपोलराइज करते रहती है। इसी को atrio-ventricular re-entrant tachycardia और AVRT बोला जाता है। जब antegrade conduction normal conduction pathway से और रेट्रोग्रेड कंडक्शन एक्सेसरी पाथवे से होता है तो उसे orthodromic AVRT बोला जाता है। अगर एंटीग्रेड कंडक्शन एक्सेसरी पाथवे से और retrograde conduction normal conduction pathway से होता है तो उसे antidromic AVRT बोला जाता है। Orthodromic AVRT narrow complex tachycardia होता है जिसमें रेट 150 टू 200 बीट्स पर मिनट के बीच होता है। ऑनसेट और टर्मिनेशन सडन होते हैं। बेसलाइन ईसीजी में delta wave जैसे एक्सेसरी पाथवे के फीचर्स दिख सकते हैं। पी वेव एब्सेंट होती है। सूडो एस या आर डैश वेव नहीं होती। मल्टीपल लीड्स में मार्क एसटी डिप्रेशन दिखाई देता है। अगर पी वेव विजिबल होती है तो टिपिकल AVNRT जैसे ही आरपी इंटरवल PR इंटरवल से छोटा होता है, but unlike typical AVNRT RP interval 70 millisecond से बड़ा होता है। orthodromic AVRT में रिदम कुछ ऐसा दिखाई देता है।
इस ईसीजी में RR interval 8 small boxes है और कांस्टेंट है। सो रिदम रेगुलर है और हार्ट रेट 188 बीट्स पर मिनट है। मल्टीपल लीड्स में एसटी डिप्रेशन दिखाई दे रहा है। पी वेव लीड V4 के अलावा किसी लीड में डिस्टिंक्टली नहीं दिखाई दे रही है। क्लोजली देखें तो आरपी इंटरवल पीआर इंटरवल से छोटा है, but RP interval two small boxes से बड़ा है, मतलब 70 मिलीसेकेंड से डेफिनेटली बड़ा है। ये सभी फीचर्स orthodromic AVRT सजेस्ट करते हैं। Antidromic AVRT ईसीजी में वाइड क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स tachycardia के रूप में प्रेजेंट होती है, इसीलिए antidromic AVRT ventricular tachycardia के साथ कंफ्यूज हो सकती है। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Brugada's criteria डिजाइन किया गया है। Brugada's criteria के पॉइंट्स कुछ इस तरह होते हैं। किसी भी प्रिकॉर्डियल लीड में आरएस पैटर्न मतलब कि इक्विफेजिक क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस का ना होना, किसी भी प्रिकॉर्डियल लीड में आरएस इंटरवल 100 मिलीसेकेंड से ज़्यादा होना, RS interval start of QRS complex से एस वेव के डीपेस्ट पॉइंट के बीच का इंटरवल होता है, लीड V6 में क्यूआर या क्यूएस पैटर्न का होना, किसी भी ईसीजी लीड में वेंट्रिकुलो एट्रियल डिसोसिएशन का होना। इस ईसीजी में क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस वाइड है, आरआर इंटरवल कांस्टेंट है और 12 स्मॉल बॉक्सेस लॉन्ग है। सो वेंट्रिकुलर रेट होगा 1500 divided by 12 that is 125 beats per minute. So wide complex tachycardia है। Brugada's criteria अप्लाई करके देखते हैं। लीड V4 में इक्विफेजिक क्यूआरएस मतलब आरएस पैटर्न है, आरएस इंटरवल 100 मिलीसेकेंड से कम है। लीड V6 में क्यूआर या क्यूएस पैटर्न नहीं है। लीड V4 में इन्वर्टेड पी वेव्स प्रेजेंट है और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस के साथ फिक्स एसोसिएशन दिख रहा है, मतलब एवी डिसोसिएशन नहीं है। सो Brugada's criteria से इस ईसीजी में ventricular tachycardia नहीं है। वाइड कॉम्प्लेक्स tachycardia के पेशेंट में कुछ क्लिनिकल फीचर्स antidromic AVRT के डायग्नोसिस को सपोर्ट करते हैं, जैसे कि age less than 35 years, normal QT interval in baseline ECG, baseline ECG में pre-excitation syndrome के फीचर्स, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर का ना होना, इस्केमिक हार्ट डिजीज के हिस्ट्री का ना होना, कार्डियोमायोपैथी के हिस्ट्री का ना होना, स्ट्रक्चरल हार्ट डिजीज के हिस्ट्री का ना होना और फैमिली में सडन डेथ के हिस्ट्री का ना होना।
WPW syndrome में एट्रियल फिब्रिलेशन होता है तो इम्पल्स का वेंट्रिकल में कंडक्शन सिर्फ बाईपास ट्रैक से, सिर्फ एवी नोड से या बाईपास ट्रैक्ट और एवी नोड दोनों से हो सकता है। इन तीनों पॉसिबिलिटीज में सिर्फ बाईपास ट्रैक से कंडक्शन सबसे कॉमन होता है। बाईपास ट्रैक्ट से कंडक्शन से दो इंपॉर्टेंट इफेक्ट हो सकते हैं। बाईपास ट्रैक का रिफ्रैक्टरी पीरियड कम और कंडक्शन फास्टर होने से वेंट्रिकुलर रेट 180 बीट्स पर मिनट से ज़्यादा, समटाइम 300 बीट्स पर मिनट तक भी हो सकता है। कंडक्शन एबनॉर्मल पाथवे से होने के कारण क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस वाइड और बिजार होते हैं। WPW syndrome या अदर pre-excitation syndrome में डायग्नोसिस ecg से हो सकता है, लेकिन एक्सेसरी पाथवेज को लोकेट करने के लिए इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिकल स्टडी ज़रूरी होती है। इन डिसऑर्डर्स में एब्लेशन थेरेपी क्यूरेटिव होती है। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक यू। अगर आपकी कोई भी क्वेरी या सजेशन है तो उन्हें कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो अपलोड का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को हिट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक take care and keep learning.